परमान नमबर वन क्या तुम मुझे सुन सकते हो? हाँ हाँ सुन सकता हूँ ये हमने एक ग्लू बनाया है जिसका नाम है नामी अलफा ये ग्लू स्पेस में यूज किया जाएगा हमें इसके मैक्सिमम पावर को टेस्ट करना है परमान पाको संभाल के इसे यूज करना ये नामी अलफा ग्लू किसी भी दो चीजों को जोड सकता है इसका पावर पाँच सेकंड में शुरू होगा ये जोड चुका है अब इसे टेस्ट करेंगे एक्सक्परिमेंट सुक्सस्सफुल हूँ आज़ आज़ तुम्हें इक्ला कर दिया कोई बात नहीं परमान पावर से अभी निकल जाएगा ये रुक जाओ ऐसा मत करना नहीं तो तुम्हें चोटला चाहिए इस वक्त मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता हूँ अभी तक मैंने नामी अल्फा का कोई एंटी अडेसिव नहीं निकाला है तो क्या मैं हमिशे के लिए ऐसी रहना पड़ेगा मैं तो इसके साथ परेशान हो जाओंगी परेशान तुम नहीं मैं होने वारा हूँ मैं इसके बारे में जल्द ही बताऊंगा तब तक तुम दोनों को एक साथ ऐसे ही रहना पड़ेगा है I'm sorry लो फस गया तुम दोनों साथ हो इसका मतलब यह नहीं कि तुम दोनों हमें पीछे छोड़कर आगे चले जाओ हम दोनों एक साथ अपनी मर्जी से नहीं जुड़े हैं हमें मालूम है क्यो नाम बर्ड मैं की सलाल है वो जरूर कुछ रास्ता निकालेंगे अरे हां बर्ड मैं जरूर इस ग्लो को एक सेकेंड में नाकाम कर देंगे देख लेना हां हलो बच्चो क्यासे हो तुम साथ बर्ड मैं क्या टाइमिंग यह आपकी बर्ड मैं हम आपकी मुदद चाहिए नहीं मैं अभी कुछ नहीं कर सकता मैं धाती से बहाद दूर हूँ तुम अपना प्रॉब्लम खुद हिसाओ कर लेना ओके बर्ड मैं सुनिये तो सही लगता है लाइन डिसकनेक्ट हो गई अब क्या करें इमर्जंसी हो तो कैसे काम करें हम तो इस बारे में कुछ नहीं कर पाएंगे चलो अभी हमें पेट्रोलिंग के लिए जाना चाहिए इनको आपस में निपटने दो चलो हम तो पेट्रोलिंग के लिए चले बूबी पता है बूबी मुझे यकीन है वो जरूर कोई नो कोई रास्ता निकाल लेंगे दोनों वैसे है बड़े होशी यार आज कितना अच्छा मौसम है न अपने शहर में वो देखो क्या हो रहा है इन दोनों ने अपने हाथ की चुपका लिए है अब दोनों अच्छे दोस्त है ना इसलिए मिचिको वो इसके बारे में कुछ गलत ना सोच ले मिचिको जैसे तुम सोच रही हो वैसा बिलकुल नहीं है तुमारी प्राब्लम क्या है? तुम पागल हो गया क्या? उसे बताने वाले हो कि हमारे हाथ गलू से चिपक गय है और ये खुलने वाल नहीं है तुम्हारे बागल कमें चिला ऐसे तुम मेरे ममा मेरे पापा कॉ डाग्ती है तुमारी ममा तुमारी पापा को डांती है तुम बहुत बुरे हो अमें कुछ दिनों के लिए सब की नजरों से दूर होना पड़ेगा है न? तुम ठीक है रहे हो अपनी स्पीड थोड़ी काम करो ना प्लीज हम दोनों को एक स्पीड से उरना होगा आगे देखू देख कर नहीं उर सकते कुस्सा हो गया तुम चीकता हो चल्दी करो ममा और गांको शॉपिंग गए हुए है उनक आने से पहले ना लो तुम्हारे बदन से बद्बु आ रही है ओ मैं क्या करो यह शर्ट या फस गई है और निकली नहीं रही है मैं कैसे नाने जाओ वो तो बताओ सीजर लाओ और काटो इस शर्ट को तुम मेरी तरफ मत देखना मैं सीजर लेके आता हूँ हाँ मिल गया नाने के बाद उसे पहनने के लिए कपड़ भी तो लगेंगी मिट्सू हमा गए तुम सीजर और कपड़े लेकर कहा जा रहे थी मिट्सू लगता है मममा वापस अगे अब क्या करें अबराव मात हमें खिर्की से बाहर निकलना होगा चलो जल्दी अरे लेकिन सोचने का ताइम नहीं है साभू तुमने देखा मैंने भी देखा पर्मान बिना कपड़ो के उड़ रहा था अर्मान मुझे तुमसे यूमिन जही थी हाँ चलो अच्छा है बच गए बना मेरे तरफ मत देखा पहले कुछ तैल लो तो हाँ अरे यह क्या यह ग्लू निकल गया लगता है जब हम सोग रहे थे तब निकल गया होगा यह पर यूमिन बिंग्स पर कान नहीं करता होगा लेकिन मैं कुछ तेर इसका हाथ पक्रे रहना चाती हूँ अरे यह यह ग्लू निकल गया पको देखो ग्लू निकल गया लेकिन मैं इसे क्यो बता हूँ मैं थोड़ी देर और यह नाटक चलने देता हूँ जब तक कोई इमर्जंसी नहीं आ जाती हम ऐसे रह तो सकते हैं कम से कम पर मैं हमें काम पर जाना होगा करम कैसे जा सकते है ऐसी अलब में काम कैसे करेंगे हा लेकिन अभा में जाना होगा इमर्जंसी है इस गुफा में बड़ा सा क्रिस्टल है जो कभी भी टूटकर गिर सकता है हमें नामी अलफा ग्लू से उससे चिपकाना होगा यह ग्लू को हम दोनों तरफ से डाल देंगे और यह कीमती क्रिस्टल तूटने से बढ़ जाएगा नामी अलफा ग्लू से चिपकाना है संभल कर जाना अंदर बहुत अंधेरा है रास्ता भूल जाओगे बूभी चलो हम पहले जाते हैं क्या पाको लेट्स को ओके यह वहाँ पर मचाओ इतनी छोटी जगह में यूटन भी नहीं ले पाएंगे हमें सीधी सीधी जाना पड़ेगा मैं जड़ा बचके मैं तो डरी गया था पाको थैंकी तुम ने मुझे बचा लिया कोई बात नहीं को जाए लेफ्ट क्या राइट अगर हमें सेपरेट होना पड़ा तो पाको पाको वांटी लिए व्यीष के अंटर से गुलर लोगा तो प्लोगा अस्ति अस्ति प्लोगा अँशय चलोगा अजब है व्यक्षक कोई पाको पाको मार्मैन पाको पायां पुबी न जहां उन नहीए सत्याम किस मुसीबत से गुजरे हैं? वाकई बहुत बड़ी मुसीबत की वो तो सब ठीक है, पहले वहाँ देखो, उसे फिक्स करना है उस टूटे हुए क्रिस्टल को वाँ, इस अमीजिंग तो प्लान यह है कि मैं और बुबी उपर से प्रेशर डालेंगे और तुम दोनों नीचे से प्रेशर लगाओगे इससे यह क्रिस्टल जुड जाएगा जलो अब एक साथ जोर लगाओ ये नामी अल्फा ग्लू तो कोई भी मट्रियल को जोर सकता है ये कमाल का प्रड़क्ट है, आगे इसके कई फायदे हो सकते है हाँ, लेकिन इसका कोई अंटियरिस्ट भी निकाल लेना चाहिए, मैं कब तक ऐसे रहूंगा बताओ, मैं हमेशा तो पाको के साथ ऐसे नहीं रह सकता हूँ ना वो क्या है कि मैं तुम्हें एक बात बता ना भूली गया, कि ये ग्लू यूमन विंग्स पर 30 मिनट से ज्यादा गाम नहीं करता, क्योंकि यूमन बाडी का पसीना और कर्मी उसे रहने नहीं देती, लेकिन बताने तुम दोनों इतनी देर कैसे जिपके हो में नहीं फेले से और जाती है।